दोस्तों, अभी इस video में हम LCM of one nine and fifty seven using prime factorization method find करना सीखेंगे। मैं हूं दोस्तों आपका अपना प्यारा Surendra khilery और इस नाम को YouTube पर सर्च करके हमारे अन्य video देखिए। बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, आपका वन नाइन यहाँ पर देखिए एक प्राइम नंबर है जिसके आगे कोई फैक्टर नहीं होंगे, जबकि 57 के यदि हम प्राइम फैक्टर करें तो आपके पास प्राइम फैक्टर क्या आएगा। ध्यान से देखिए प्राइम फैक्टर कैसे किया जाता है, इसमें हम प्राइम नंबर से डिवाइड करते हैं। तो प्राइम नंबर कौन से होते हैं आपका, टू थ्री फाइव सेवन इत्यादि। टू से देखिए इसमें डिवाइड करेंगे, कंप्लीट डिवाइड नहीं हो रहा है। थ्री से इसमें कंप्लीट डिवाइड हो रहा है कितना, one nine time. One nine prime number है जो कि आपका वन नाइन से ही डिवाइड होगा कितना, वन टाइम। यानी इसके प्राइम फैक्टर क्या आ गए, ये आ गए। हमें क्या चाहिए दोस्तों, यहाँ पे एलसीएम चाहिए। तो एलसीएम में आपको क्या करना है, एक सिंपल सा काम करना है, उसको ध्यान से समझना, बस एक बार ही समझना है। जो दोनों का कॉमन फैक्टर है उसको तो लेना है, उसके बाद पीछे बचा कौन है उसको ले लो। कितना आ गया, 57। यानी यहाँ पे ये जो है यही आपका एलसीएम है। या आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, जब फर्स्ट नंबर से दूसरा नंबर डिवाइड हो रहा होता है, यानी जो बड़ा नंबर है वो कंप्लीट डिवाइड हो रहा होता है डायरेक्ट, तो वही आपका बड़े वाला नंबर डायरेक्ट एलसीएम बन जाता है। ओके, अब बात कर लेते हैं दोस्तों, इसी के साथ देखिए एक्स्ट्रा जानकारी भी दे देता हूँ मैं एचसीएफ की। तो एचसीएफ में सिंपल सा प्रोसेस होता है दोस्तों, ऐसा नंबर जो कि दोनों का कॉमन फैक्टर, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, सीएफ का मतलब क्या होता है, कॉमन फैक्टर। दोनों में कॉमन फैक्टर क्या है, वन नाइन। देखो वन नाइन यहाँ भी है, यहाँ भी है, दोनों में अंतर क्या होता है एलसीएम एंड एचसीएफ में। देखिए एलसीएम ऐसा नंबर होता है जो कि दिए गए नंबर से कंप्लीट डिवाइड होता है, आप चेक कर सकते हैं, ये वन नाइन से भी कंप्लीट डिवाइड हो रहा है, फाइव सेवन से भी कंप्लीट डिवाइड हो रहा है। एचसीएफ उल्टा होता है, ये दिए गए नंबर को कंप्लीट डिवाइड करेगा, इसको भी डिवाइड कर रहा है, इसको भी डिवाइड कर रहा है। Thank you, channel subscribe कर दो, अपने दोस्तों को शेयर कर दो।